आपके सामने ये दास अनिरुद्ध बैठा है। हम गुटखा नहीं खाते, सिगरेट नहीं पीते, बीड़ी नहीं पीते, शराब नहीं पीते। हम जो पैसा कमाते हैं उस पैसे से आने वाले वृंदावन में भक्तों के भोजन दे करके, उनके भोजन करा के उनकी सेवा करने का भाव रखते। कोई भी आए भूखा ना जाए। हम अपने पैसे का सदुपयोग करते हैं जी। पैसा कमाते हैं और उसका सदुपयोग करते हैं। हम गृहस्थ हैं और गृहस्थ का धर्म है कि द्वार पर कोई आ जाए भूखा ना जाए। हमारा एक रुपए का खर्च नहीं है फिजूल का, दाल रोटी के सिवा कोई खर्चा नहीं है। आप लोगों के घर में सर्दियों में कमरे में हीटर लगा होगा, कुछ लोगों के सर्दी है चलो कमरे में बिजली वाला हीटर लगा लेते हैं लोग, गर्म करने वाला। हमारे कमरे में हमने वो भी नहीं लगाया, क्यों लगाएं व्यर्थ में, हमें आग तापने का समय नहीं है। कोई खर्चा नहीं फिजूल का मेरे जीवन में, एक भी रुपए का। कोशिश करता हूं कि आप सबकी बढ़िया से बढ़िया सेवा कर सकूं। आपके पास पैसा आएगा, आपके पास का मतलब है कुछ लोगों की बात कर रहा हूं मैं, सबकी नहीं। कुछ लोगों के पास पैसा आता है तो महंगी शराब पीने लग जाते हैं। और मैं देख सोचता हूं कि पैसा आ रहा है तो क्यों ना, अभी दो सौ तिहत्तर माताएं हैं और मुझे एक हजार माताओं की सेवा करने का भाव आया कि यदि भगवान पैसा देंगे तो एक हजार वृद्ध माओं की सेवा के लिए आश्रम तैयार हो रहा है, बनेगा। मैं सोचता हूं कि धन आए तो उसका बिल्कुल सदुपयोग हो, व्यर्थ में कोई खर्चे ना हो। पैसे की कमी लोगों के पास नहीं है। हम तो आपसे बस यही प्रार्थना करते हैं कि पैसा भगवान ने दिया है उसका एक बात और बताएं, आप जिस दिन आप जिस दिन अपनी लक्ष्मी को सेवा से जोड़ देंगे उस दिन आपकी लक्ष्मी डबल होना स्टार्ट हो जाएगी। मतलब उस दिन आपकी धनराशि, आपकी इनकम डबल हो जाएगी। परोपकार करने वाला बढ़ता है, घटता नहीं है।
कुएं से पानी जितना निकाला जाता है, कुएं का पानी उतना साफ और उतना अधिक होता है। कुएं से पानी निकालना बंद कर दो तो कुएं का पानी भी घट जाएगा और कुएं का पानी गंदा भी हो जाएगा। हाँ या ना? प्रैक्टिकल कर लो आप, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। कुएं का पानी निकालना बंद कर दो आप, क्या होगा? उसके स्रोत चोक हो जाएंगे। जो स्रोत पानी के होते ना कुएं में, पानी आने के, पानी भरा रहेगा, वो स्रोत अपने आप कुछ वर्ष में खत्म हो जाएंगे। स्रोत अपना रास्ता बदल लेंगे कि भाई अब यहां हमारी जरूरत नहीं है। और पानी ना निकालो, गंदा हो जाएगा। हाँ या ना? इसका मतलब क्या हुआ कि धन पानी की तरह है, यदि धन का सदुपयोग होता रहा तो लक्ष्मी जी का स्रोत बना रहेगा, भाई चलो यहां यहां हमारा सदुपयोग हो रहा। और यदि आपने उसका मिसयूज किया, गलत उपयोग किया या बचा के रखना स्टार्ट किया, तो धन को आप रोकिए तो वो धन आपकी बुद्धि भ्रष्ट कर देगा। आज आप लोग गलती यही तो करते हैं, धन को रोकना। लोग क्या कहते हैं, महाराज जी पैसा ठहरता नहीं। पैसा किसके बाप के पास ठहरा कि तुम्हारे पास ठहरेगा? लक्ष्मी चंचल है, तुम रोकना क्यों चाहते हो? कौन रोक पाया है? रावण रोक पाया? लक्ष्मी तो भगवान नारायण को छोड़ के चली आई थी। जब भृगु जी ने लात मारा भगवान को, तो लक्ष्मी जी तो भगवान को छोड़ के चली आई थी। तो लक्ष्मी जी चंचल हैं, ठहरती नहीं है, वो वहां रहती हैं जहां देखती हैं कि ये ठीक कार्य हो रहा है, यहां यहां मेरी आवश्यकता है, वहां रहूंगी। और वरना आएंगी तो फिर आएंगी और देखेंगे कि भाई आप तो शराब पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, मांस खा रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, चली आएंगी।